Hello students, welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम राजस्व लोक वित्त का महत्व क्या होता है, ImportanceofPublicFinance, इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हमने राजस्व क्या होता है उसका मीनिंग समझा था और उसके बाद में राजस्व की प्रकृति और क्षेत्र, nature and scope of public finance के बारे में डिस्कस किया था। आज हम इस वीडियो में जो राजस्व हैं, लोकवित्त, उसका क्या महत्व होता है किसी अर्थव्यवस्था के लिए, उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए, जो क्लासिकल इकोनॉमिक्स थे, प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री, उनका क्या मानना था कि जो अर्थव्यवस्था होती है वो एक तरह से क्या होती है, स्वतंत्र अर्थव्यवस्था, जिसमें सरकार का किसी प्रकार से कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। वो सरकारी हस्तक्षेप को एक तरह से मिनिमम, न्यूनतम करना चाहते थे। वो चाहते थे कि आर्थिक क्रियाओं में सरकार किसी प्रकार से कोई हस्तक्षेप नहीं करे। अगर सरकार का कोई हस्तक्षेप होगा तो उससे अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी की जो समस्या है, अतिउत्पादन की समस्या, असंतुलन की समस्या उत्पन्न हो सकती हैं। इसलिए क्लासिकल इकोनॉमिक्स मानते थे कि अर्थव्यवस्था में सरकार को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, मतलब उनका जो काम है वो कम से कम होना चाहिए। लेकिन 1930 में जब विश्व में मंदी की स्थिति आई थी, तो विश्व में इस मंदी की समस्या को, बेरोजगारी की जो समस्या उत्पन्न हो गई थी उस समय, तो इस समस्या को दूर करने के लिए जो क्लासिकल अर्थशास्त्री थे वो किसी प्रकार का कोई सॉल्यूशन, हल नहीं दे पाए थे। और उसी के बाद में, अ, 1936 में कीन्स की बुक आई थी, द जनरल थ्योरी। उस पुस्तक में उन्होंने उस समय की जो आर्थिक समस्याएँ थी उसको दूर करने के लिए सुझाव दिए थे और उसने प्रमुख रूप से अर्थव्यवस्था में सरकार के हस्तक्षेप को बल दिया था। मतलब जो फिस्कल पॉलिसी की हम बात करते हैं, राजकोषीय नीति की जो हम बात कर रहे हैं, उसका जो महत्व है वो कब हुआ था, 1930 की मंदी के बाद में और 1936 में जब कीन्स की बुक आई थी उसके बाद में सरकार का जो महत्व है अर्थव्यवस्था में वो एक तरह से बढ़ गया था। अब देखिए, सरकार का जो महत्व होता है उसको हम अलग-अलग पॉइंट के आधार पर एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहला हमारा जो पॉइंट वो है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, ठीक है, वेलफेयर स्टेट। आधुनिक समय में अगर हम देखते हैं तो सरकार जो होती है वो जनता की भलाई के लिए, उनके कल्याण के लिए बहुत सारे कार्य करते हैं। जैसे कि अगर देश में शांति व्यवस्था को बनाना है, ठीक है, तो आज के टाइम में अगर हम देखते हैं शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए सुरक्षा जैसे कार्य हो सकते हैं, तो इन सभी में एक तरह से सरकार को बहुत अधिक मात्रा में खर्चा करना पड़ता है, क्योंकि सुरक्षा के लिए उसको रक्षा सामग्री, मिसाइल जो होती हैं वो दूसरे देशों से खरीदनी पड़ती हैं, या अगर अपने आप ही इन हथियारों का निर्माण किया जाता है तब भी उनकी जो लागत है वो एक तरह से क्या आती है, बहुत ज़्यादा आती है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि सरकार का वर्तमान समय में जो महत्व है, जो खर्चा है वो एक तरह से बढ़ गया है। साथ ही साथ सरकार जैसे आर्थिक और सामाजिक सेवाएँ होती हैं, जैसे परिवहन की सुविधा हो गई है, विद्युत हो गई है या सामाजिक सुरक्षा हो गई है, बीमा, बैंकिंग, बहुत सारी जो सुविधाएँ हैं वो सरकार के द्वारा दी जाती हैं। और ऐसी स्थिति में सरकार का इनके ऊपर जो खर्चा है वो लगातार एक तरह से क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो सरकार का एक तरह से ये जो खर्चा है वो बढ़ता जा रहा है, तो इस खर्चे को पूरे करने के लिए, खर्चे को पूरा करने के लिए किसकी आवश्यकता होगी, आय की। तो सार्वजनिक वित्त में हम किसका अध्ययन करते हैं, सार्वजनिक व्यय और सार्वजनिक आय का। इस तरीके से लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए वर्तमान समय में जो राजस्व है उसका महत्व बढ़ गया है। दूसरा हमारा जो पॉइंट वो है आर्थिक विकास को बढ़ाना, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसको एक तरह से इंक्रीज करना, उसको बढ़ाना। वर्तमान समय में अगर हम देखते हैं कि चाहे वो अर्धविकसित देश होते हैं या भारत जैसे विकासशील देश होते हैं, तो भारत जैसे जो विकासशील देश हैं उन्हें अपना आर्थिक विकास करने के लिए आर्थिक जो साधन होते हैं उनकी आवश्यकता होती है। जैसे सरकार क्या करती है, अपनी जो सार्वजनिक आय है उसको करों के माध्यम से पूरा करती हैं। तो कर एक तरह से क्या हो गया, आर्थिक साधन हो गया। और साथ ही साथ वो लोगों के कल्याण के लिए, उत्पादन को बढ़ाने के लिए वो निवेश भी करती हैं, ठीक है, जिससे अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय का स्तर बढ़ता है, रोजगार का स्तर बढ़ता है। तो इन सभी के लिए एक तरह से क्या होता है, सार्वजनिक वित्त, ठीक है, जो हम राजस्व की बात कर रहे हैं उसकी आवश्यकता होती है, ठीक है। सार्वजनिक वित्त का प्रयोग करके सरकार एक तरह से अर्थव्यवस्था में आर्थिक नियोजन करती हैं, प्लानिंग करते हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिलेटेड अपनी जो वित्तीय व्यवस्था है उसको पूरा करती हैं। और अगर आवश्यकता पड़ती है तो वो सरकार क्या करती है, अपने खर्चों को पूरा करने के लिए ऋण भी ले लेती हैं। तो सार्वजनिक आय, सार्वजनिक व्यय, ऋण, जो वित्तीय प्रशासन है, इन सभी का जो अध्ययन है वो हम किसके अंतर्गत करते हैं, राजस्व के अंतर्गत। तो ये महत्व हो गया है। फिर नेक्स्ट महत्व का पॉइंट हमारा है उत्पादन एवं उपभोग में महत्व। जैसे जो प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री थे, ठीक है, उनका क्या मानना था कि अर्थव्यवस्था में किसी प्रकार का कोई असंतुलन नहीं होता, हमेशा मांग और पूर्ति बराबर होती हैं, इसलिए सरकार के हस्तक्षेप की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन वर्तमान समय में अगर हम देखते हैं तो लोगों की जो आवश्यकता है वो एक तरह से नए नए आविष्कारों के साथ में बढ़ती जा रही हैं और इस स्थिति में राजस्व की जो क्रियाएँ हैं उनका एक तरह से महत्व भी बढ़ गया है। सरकार जैसे विभिन्न करों के माध्यम से या सार्वजनिक व्यय के माध्यम से वो एक तरह से अर्थव्यवस्था में उत्पादन और उपभोग में वृद्धि का प्रयास करती हैं। जैसे सरकार के द्वारा जो उत्पादन कर है, किसी वस्तु के उत्पादन करों में अगर छूट दी जाती है तो उसका उद्देश्य क्या होता है, उत्पादन में वृद्धि करना। इसीलिए सरकार क्या करती है, जो आवश्यक वस्तुएँ होती हैं, जो नेसेसरी गुड्स होती हैं, उन पर एक तरह से वो क्या करती है, करों की मात्रा को कम कर देती है या करों को हटा देती है ताकि उनका उपभोग एक तरह से बढ़े। या जो मानव जीवन जीवन के लिए स्वास्थ्य के ऊपर विपरीत प्रभाव डालने वाली वस्तुएँ हैं, हानिकारक वस्तुएँ, तो उन पर करों की मात्रा को वो क्या करते हैं, बढ़ा देती हैं, ताकि उनका जो उपभोग या कंजप्शन है वो एक तरह से कम किया जा सके। तो इस तरीके से सरकार अपने इन क्रियाओं का प्रयोग करके, राजस्व का प्रयोग करके उत्पादन और उपभोग को बढ़ाने का या कम करने का प्रयास करती हैं। फिर नेक्स्ट हमारा है सामाजिक न्याय की स्थापना। कि सरकार क्या करती हैं, जो राजस्व हैं उसके अंतर्गत करारोपण की नीति का सहारा लेती हैं। तो करारोपण का प्रयोग करके अर्थव्यवस्था में आय और संपत्ति की जो विषमता है उसको कम करके आय और संपत्ति में समानता लाने का प्रयास करती हैं। तो ये एक तरह से किससे संबंधित है, राजस्व से संबंधित है, पब्लिक फाइनेंस से संबंधित है। जैसे जो टैक्स पेयर होता है, करदाता, वो सरकार को कर देता है और इन करों से सरकार को आय प्राप्त होती है, जिसे सरकार क्या करती है, जो गरीब व्यक्ति होती है, निर्धन लोग जो होते हैं, उनके कल्याण के ऊपर व्यय कर देती हैं। इसका मतलब सरकार का प्रयास रहता है कि धनी व्यक्तियों के ऊपर करों की मात्रा अधिक हो और जो आय इकट्ठी होती है उसको निर्धन व्यक्तियों के कल्याण के ऊपर व्यय कर देती हैं। इस तरीके से ये जो कार्य होता है, ठीक है, उसको हम एक सामाजिक न्याय कह सकते हैं, क्योंकि जो धन का पुनर्वितरण हो रहा है, ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है इनकम का, वो कहाँ पे हो रहा है, अमीर व्यक्तियों से गरीबियों की ओर हो रहा है। तो इसको हम कहते हैं एक तरह से सामाजिक न्याय। तो सामाजिक न्याय की जो स्थापना है वो भी लोक वित्त राजस्व के द्वारा की जा सकती है। फिर नेक्स्ट हमारा पांचवा पॉइंट है आर्थिक स्थिरता बनाए रखने के लिए, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। जैसे 1930 में विश्व की मंदी की स्थिति आई थी, तो उससे पहले तो एक तरह से राजस्व का महत्व नहीं था, लेकिन 1930 की जो विश्वव्यापी मंदी की स्थिति आई थी, रिसेशन की जो कंडीशन आई थी, उसको सोल्व करने के लिए, उनको हल करने के लिए जो प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री थे वो किसी प्रकार का कोई समाधान प्रस्तुत नहीं कर पाए थे। मतलब व्यापार चक्रों का एक भाग है मंदी की स्थिति। व्यापार चक्र में मंदी की स्थिति भी आती है और तेजी की स्थिति भी आती है, और जो अर्थव्यवस्था में उत्पादन, रोजगार और विभिन्न प्रकार की जो आर्थिक क्रियाएँ होती हैं उन सभी को एक तरह से प्रभावित करती हैं, उनके ऊपर इनका प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। तो इस स्थिति में अर्थव्यवस्था में अगर स्थिरता बनी रहती है, आर्थिक क्रियाएँ जो है उनमें अगर स्टेबिलिटी, स्थिरता बनी रहेगी, न तो तेजी की स्थिति हो और न ही मंदी की स्थिति हो, तो ऐसी स्थिति में अर्थव्यवस्था का जो विकास है वो ज़्यादा हो सकता है, कीमतों में बढ़ने की प्रवृत्ति को रोका जा सकता है, या मंदी काल में जब कीमतें कम हो जाती है तो उसको रोकने का प्रयास किया जा सकता है। तो मंदी और तेजी की जो स्थिति है उसको नियंत्रण करने के लिए सरकार क्या करते हैं, राजस्व के जो विभिन्न विभाग हैं, चाहे वो सार्वजनिक आय है, करारोपण है, ऋण हो सकता है, सार्वजनिक व्यय है, तो इन सभी का प्रयोग करके वो अर्थव्यवस्था में आर्थिक स्थिरता बनाए रखने के लिए प्रयास करती हैं।
फिर नेक्स्ट हमारा जो महत्व का पॉइंट वो है राष्ट्रीय आय में वृद्धि। सरकार इन राजस्व की क्रियाओं का राजस्व के प्रयोग करके, आर्थिक नीतियों का, राजस्व की नीतियों का प्रयोग करके वो अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय को बढ़ाने के लिए भी कार्य करती है, ठीक है। जो नेशनल इनकम है उसको बढ़ाने के लिए वो क्या करती हैं, जैसे सरकार जो कर प्रणाली है, टैक्स सिस्टम है, उसका प्रयोग करके वो अर्थव्यवस्था में सेविंग और इन्वेस्टमेंट, बचत और निवेश को प्रोत्साहित करती हैं। और बचत और निवेश को प्रोत्साहित करने का उद्देश्य क्या होता है, अर्थव्यवस्था में उत्पादन और राष्ट्रीय आय को एक तरह से बढ़ाया जाए। साथ ही साथ सरकार क्या करते हैं, ऋण लेने का कार्य भी करती हैं, ठीक है। जब उसका व्यय ज़्यादा हो जाता है आय की तुलना में तो सरकार क्या करती हैं, ऋण लेती हैं और उस ऋणों को वो कहाँ पे खर्च करती हैं, उत्पादक कार्यों के ऊपर। और उत्पादक कार्यों के ऊपर अगर सरकार अपना खर्चा बढ़ाती हैं तो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो राजस्व की क्रियाएं हैं उनका प्रयोग करके राष्ट्रीय आय में वृद्धि की जा सकती है। नेक्स्ट हमारा है रोजगार में वृद्धि, कि राजस्व की जो क्रियाएं हैं, राजस्व की जो नीतियां हैं उसका प्रयोग करके अर्थव्यवस्था में रोजगार का जो स्तर है वो भी बढ़ाया जा सकता है। सरकार अपनी नीतियों के माध्यम से ऐसे उद्योगों को प्रोत्साहन देती हैं जिसमें लोगों को ज़्यादा रोजगार मिलता है। तो रोजगार को बढ़ाने के लिए ऐसे उद्योगों को प्रोत्साहन देने के लिए इन उद्योगों को टैक्स से छूट दे सकती हैं, टैक्स में रिबेट देती हैं, जिससे अर्थव्यवस्था में रोजगार का स्तर बढ़ता है। साथ ही साथ सरकार अपने विभिन्न खर्चों के माध्यम से भी रोजगार को बढ़ाती है। जैसे अगर हम देखते हैं कि मनरेगा है, इस तरीके की जो योजनाएं चलाई जाती हैं, अकाल या सूखे की जब स्थिति आ जाती है तो सरकार जो राहत कार्य चलाती है उसका उद्देश्य क्या होता है, लोगों को आय प्राप्त हो, ठीक है, उनको एक तरह से रोजगार मिले। फिर नेक्स्ट हमारा है आर्थिक नियोजन में महत्वपूर्ण, जो इकोनॉमिक प्लानिंग है, सरकार विभिन्न जो विकास कार्य करती हैं तो उन विकास कार्यों को पूरा करने के लिए सरकार पहले क्या करती हैं, योजना बनाती हैं। जैसे भारत में पहले पंचवर्षीय योजना बनती थी, आज के टाइम में भी जैसे आ, विकास करने के लिए वो विभिन्न एक वर्षीय योजना भी हो सकती हैं। तो इस तरीके से वो अलग अलग योजनाएं बना के भी क्या करती हैं, अर्थव्यवस्था में विकास कार्य करती हैं। तो आर्थिक नियोजन का प्रयोग करने के लिए आर्थिक नियोजन में भी एक तरह से राजस्व जो होता है वो महत्वपूर्ण होता है। फिर उसके बाद में सामाजिक क्षेत्र में महत्व, कि जो राजस्व है वो सामाजिक क्षेत्र में भी उसका महत्व होता है। जैसे सरकार श्रमिकों की सामाजिक सुरक्षा के लिए वो कार्य करती हैं, तो सामाजिक सुरक्षा के लिए वो विभिन्न उपाय करती है, जैसे सरकार उनके ऊपर खर्चा करती हैं, तो सार्वजनिक व्यय के माध्यम से सरकार श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करती हैं। जो पिछड़े वर्ग हैं उनको एक तरह से सुरक्षा प्रदान करती हैं। जो हानिकारक वस्तुएं हैं उनके ऊपर अधिक मात्रा में टैक्स लगाकर उनका जो उपभोग है वो कम करने का प्रयास किया जाता है। तो ये सारे एक तरह से सामाजिक क्षेत्र के महत्व को बताते हैं। फिर हमारा है संतुलित विकास, की जो राजस्व है उसकी नीतियों का प्रयोग करके संतुलित विकास भी किया जा सकता है। सरकार उन क्षेत्रों में अधिक मात्रा में कर प्राप्त करेगी, ठीक है, जो ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं, विकसित हो चुके हैं, और उनसे जो आय प्राप्त हो रही है वो पिछड़े क्षेत्रों में एक तरह से खर्च करेगी। तो इन क्रियाओं के माध्यम से पूरे देश का एक तरह से संतुलित विकास होता है। जो पिछड़े हुए क्षेत्र हैं उनको भी आगे बढ़ने का मौका मिलता है। फिर संसाधनों का उचित आवंटन, सरकार इन क्रियाओं का प्रयोग करके सार्वजनिक आय, सार्वजनिक व्यय, इनका प्रयोग करके वो एक तरह से संसाधनों का उचित आवंटन करती हैं। जहाँ पर रिसोर्सेज ज़्यादा लाभदायक नहीं है वहाँ से हटाकर सरकार क्या करती हैं, जहाँ पे अधिक आय प्राप्त हो सकती है, राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो सकती है, उत्पादन में वृद्धि हो सकती है, संसाधनों का उधर एक तरह से वो आवंटन करती हैं। और फिर अर्थव्यवस्था में बचतों और निवेश को बढ़ाने के लिए भी राजस्व की जो क्रियाएँ हैं वो महत्वपूर्ण होती हैं। जब अर्थव्यवस्था में बचतों और निवेश का स्तर बढ़ता है तो बचतों और निवेश का स्तर बढ़ने से अर्थव्यवस्था का आर्थिक विकास, आर्थिक वृद्धि होती है, जिससे अर्थव्यवस्था में उत्पादन, राष्ट्रीय आय का स्तर बढ़ता है। तो इस तरीके से ये विभिन्न बिंदु जो हैं वो राजस्व के महत्व को स्पष्ट करते हैं।